आज जो मैं breakfast बनाने वाली हूँ बहुत ही जादा healthy है आसान है बहुत ही छटपट से बनने वाली recipe है तो इसके लिए यहाँ पे मैंने लिया है तीन चोथाई कप सूजी और इसमें डाला है मैंने चार चम्मस दही दही जिस कटोरी में था बस उसको दो के यहाँ पे मैंने लग यहाँ पे मैंने डाला लगबग एक तीहाई कप पानी अब इसे फिर से अच्छे से मिला लेंगे और इसे ढखके हम रख देते हैं अभी side में इसे ढखके रखेंगे तो oats और सूजी दोनों अच्छे से फूल जाएंगे और यहाँ पे मैंने लिया है देखिए एक छोटा सा पाले greater से grate कर लेंगे अगर आपके घर में बच्छे बड़े जो भी कोई हो अगर लौकी नहीं खाता हो ना तो इसको इस तरीके से लौकी का नास्ता बना कर देंगे तो पूरा नास्ता वह अकेले खा जाएंगे क्योंकि इस तरह से लौकी से बना हुआ नास्ता बहुत ही तेश्टी लगता है खाने में और इसे बनाना तो आसान ही तो यहाँ पर लौकी को grate करने के बाद यहाँ पर मैं जो एक कॉर्ण था उसके दाने निकाल के मैंने इस तरह से इसे चौप कर लिया है और यहाँ पर देखिए सूजी और ओट्स काफी अच्छे से फुल चुके ह और ओट्स तो बिल्कुल अच्छे से इसमें मैस हो गया मिलाने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे यह अपने चौप की हुए स्वीट कॉन, एक बारी कटा हुआ प्याच, एक बारी कटी हुई हरी मिर्च, हरा धन्या पत्ती और यह सारी लौकी ग्रेट की हुई डाल दें एक चौथा ही चमच यहां पर आजवाइन इस तरह से हाथों पर रगड के डाल देंगे और इसके बाद यहां पर आदा चौटे चमच काली मिर्च पॉडर डालेंगे इससे थोड़ा से मिला देंगे इस तरह से नमक तो मैं भूली रही थी यहां पर स्वादानुसार नमक भी डालेंगे अब अच्छे से सारे बैटर को हम इस तरह से मिला लेंगे मिलाने के बाद यहां पर के गयास पे हम रखेंगे एक पैन और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा तेल लगभग एक चमच के करीब उसके बाद यह तो ऊसके बाद यह बैटर डालना है आप चाहें तो इसे छोटे छोटे पतले पतले भी बना सकते हैं या इस तरह से मेरी तरह थोड़े से मोटे और बड़े सेप में भी बना सकते हैं अब इसे हम ढख के पकने देंगे धाई से तीन मिनट तक उसके बाद इस तरह से इसे किसी प्लेट में निकालेंगे क्योंकि यह थोड़ा मोटा है तो इसे पलटने में दिक्कत होगी तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि फिर से डालेंगे एक चमस तेल, एक चमस राई और कड़ी पत्ता तो यहाँ पर राई और कड़ी पत्ता हलके से भुन जाएंगे ना बस उसके बाद इस नास्ते को हम दूसरी साइट से इस तरह से आराम से पैन में डालेंगे और इसे बिचो बीच इस तरह से कर देंगे और इसे फिर से ढख देंगे गैस की फिलेम लोटू मीडिया मी रखेंगे और इसे फिर से हम धाई से तीन मिनट तक ही अच्छे से से शेक लेंगे और चाहें तो इस तरह से एक बार उठा के देख लें जैसा उपर का कलर आया है ना इंदम गोल्डन ब्राउन कलर अगर वैसा नीचे से भी कलर आ चुका है तो इतने टाइम में तो ये बिल्कुल अंदर तक अच्छे से सीख जाएंगे इनको कच्छा रहने की बिल्कुल संभावना नहीं है तो अगर इस तरह से ये सीख चुके हैं तो इसे आप पैन से बाहर निकाल लेंगे तो ये हमारा सूजी ओट्स और लाओकी का नास्ता बनकर तयार हो चुका है तो देखने से ही लग रहा है ना कि कितने ज़्यादा मज़दार बने हैं खाने में तो ये वाके में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है अब यहाँ पर बचे हुए बैटर में हम डालेंगे बेकिंग सोडा पहला वाला हमने बीना सोडा का बनाया था लेगिन दूसरा वाला वाला हम सोडा डालकर बना रहे हैं तो सोडा डालने के बाद इसे अच्छे से मिला लेंगे और सेम उसी तरीके से हम तवे पर फैला लेंगे बैटर थोड़ा सा जादा था तो इसलिए थोड़ा सा साइज में ये बड़ा बन रहा है इसे हम ढख देंगे 2-3 मिनट के लिए फिर से तो चलिए अभी जो हमने बना के तयार किया है इसे मैं आपको कट करके दिखाती हूँ तो इस तरह से इसके मैं 4 पीसे कर रही हूँ आप अपने मन मुताबिक से काट सकते हैं तो यखीन मानिए बहुत ही ज़्यादा यमी लगता है ये हेल्दी नास्ता इसे आप अपने मन चटनी के साथ खा सकते हैं और यहां पर यह नीचे साइट से अच्छे से सीख चुका है तो सेम उसे तरीके से इसे हम दूसरे साइट से भी सेख लेंगे तो इससे आराम से इस तरह से एक प्लेट में निकाल लेंगे दूसरी साइट से इस तरह से पैन में डाल देंगे और आपको अंगलियों से इसे प्रेस करके दिखा रहे हूं तो देख सकते हैं यहां पे यह है न थोड़ा स्पंजी और हलका फुलका सा तो चली इसे हम फिर से ढख देते हैं तीन मिनट के लिए ताकि यह पीछे साइड से भी अच्छे से सीख जाए तो यहां पे देखिए यह द यह दोनों के साथ बहुत ही जवाब लगता है आपको जिसके साथ यह अच्छा लगी उसके साथ इसे खाईएगा तो अगर आज के नास्ते की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक चरूर से कर दीजेगा साथी मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजेगा मिलत एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद